हेलो JEE एस्पिरेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि 24 JEE Main सेकंड अटेम्प्ट आ चुका है और ऐसे में काफ़ी बच्चों के दिमाग में अभी भी कुछ प्रश्न, कुछ क्यूरीज चल रही है कि सर क्या हम अभी भी नंबर बढ़ा सकते हैं फाइनल एग्ज़ाम में। तो आपके इन्हीं सवालों का आंसर मैं रवि अग्रवाल, आपका आर ए सर, Scholars Den की टीम की तरफ से लेकर आया हूँ। इस सीक्वेंस में हमारा पहला सवाल है कि क्या हम 99 परसेंटाइल इजीली ला सकते हैं या 99 परसेंटाइल लाने के लिए हमें क्या करना होगा। देखिए, जनरली ये सवाल एवरेज या बिलो एवरेज बच्चों का होता है, क्योंकि जो टॉप बच्चे हैं उनको तो परफेक्ट स्कोरर की कैटेगरी में अपने आप को खड़ा करना है। तो मैं उन्हीं बच्चों को ध्यान में रखते हुए इस आंसर का, इस सवाल का आंसर भी दे रहा हूँ। अगर बच्चों हम प्रीवियस ईयर का जो JEE Main हुआ है उनकी मार्क, मार्किंग को देखें तो लगभग ये आइडिया निकाला जा सकता है कि 180 मार्क्स, लगभग 180 मार्क्स पर 99 परसेंटाइल आ जाती है। देखो बच्चों, मैं इसमें एक इफ एंड बट्स बोलूँगा कि जो अभी 24 JEE Main हुआ था जनवरी अटेम्प्ट, इसमें शिफ्ट वाइज काफ़ी वेरिएशन आया था, अराउंड 50 मार्क्स तक का वेरिएशन था। 208 मार्क्स पर भी 99 परसेंटाइल बन रही थी और 170 मार्क्स पर भी 99 परसेंटाइल बन रही थी। तो अगर हम इस इफ एंड बट्स केस को छोड़ दें तो जो प्रीवियस हिस्ट्री है वो लगभग बताती है कि 180 मार्क्स, 185 पर आपको 99 परसेंटाइल बन जाती है। इसका मतलब ये हुआ कि 30 प्लस 30 प्लस 30, 90 क्वेश्चंस थे, 180 के आसपास स्कोर करना है तो हमें 45 क्वेश्चन या 50 क्वेश्चन के आसपास सही करके आने पड़ेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक डिस्प्ले किया है, इसमें आप देख सकते हैं कि अगर आप ये स्ट्रेटेजी रखते हैं कि 55 60 के आसपास मुझे सवाल करना है, सही सवाल करना है, पर सब्जेक्ट आप देख लीजिए 15 प्लस माइनस 5, 15 प्लस माइनस 5, 15 प्लस माइनस 5, इतने सवाल अगर आप सही करके आ जाते हैं तो 99 इजीली बन जाएगी। और जैसे आप देखेंगे तो 75 जो कि आपको मैक्सिमम करने थे ये उससे काफ़ी कम है, और ऐसे में आपके दिमाग पे थोड़ा सा प्रेशर भी कम होगा और आपको पेपर में मार्जिन टाइम ज़्यादा मिलेगा, एक्यूरेसी आप बढ़ा सकते हैं। तो 99 परसेंटाइल लाने के लिए आप ये टेक्निक अपनाइए। आपका टारगेट फिक्स है, 55 के आसपास आपको सवाल, 60 के आसपास आपको सवाल ढंग से करके आने हैं। सेकेंड सवाल ये आता है कि सर मेरी तैयारी कम है, क्या मैं कुछ चैप्टर छोड़ के जा सकता हूँ? तो बच्चों इसमें भी मेरा आंसर बटा हुआ है, एवरेज और अबव एवरेज जिनको हम टॉपर भी बोलते हैं उनके लिए इसका आंसर है नो। आपको सारा सिलेबस कवर करके जाना है। कारण, अगर आप JEE Main का पैटर्न एनालिसिस करते हैं तो पेपर का लेवल कहीं ना कहीं आज की तारीख में टूवर्ड्स डाउन साइड है।
टफ सवाल नहीं आ रहे हैं, एक ही सवाल में दो तीन चार कॉन्सेप्ट मर्ज होकर नहीं आ रहे। बट बच्चों क्या है, सिलेबस बहुत वाइड है, अराउंड 35, 35, 35 तीनों ही सब्जेक्ट में चैप्टर है, तो 100 प्लस चैप्टर है। ऐसे में बच्चा भूल जाता है। तो मैं क्या कहूँगा, लास्ट मोमेंट पर अगर आपको लगता है कि आपका कोई चैप्टर वीक है, आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा है, बट आपके पास उच-, उसके अच्छे थ्योरी नोट्स हैं या उसकी अच्छी रेफरेंस बुक है, तो बच्चों एटलीस्ट फॉर्मूला देखकर जाइए, स्टैंडर्ड रिजल्ट देख के जाइए, और जो फॉर्मूला आप देख कर जा रहे हैं उसको थोड़ा सा याद करिए और उसके ऊपर दो तीन प्रैक्टिस प्रॉब्लम जो आपके थ्यो-, आपकी नोटबुक में करा रखा है उसी को देख जाइए, नया करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऐसा भी कर गए तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि ऐसे सवाल जो केवल फॉर्मूला बेसिस के हैं, जो आप छोड़कर जाना चाहते थे चैप्टर में, वो आएंगे और आपको इजीली चार नंबर मिल जाएंगे पर सवाल के अकॉर्डिंग, पर सवाल के अकॉर्डिंग। तो बच्चों बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी है, चैप्टर ना छोड़ के जाएं, एटलीस्ट फॉर्मूला देखकर जाएं, स्टैंडर्ड रिजल्ट देख के जाएं। तीसरा जो बच्चों के दिमाग में सवाल आता है कि सर स्पीड नहीं बन पाती है पेपर में, कोशिश जरूर जरूर करते हैं बट वो स्पीड नहीं आ पाती, इस कारण से क्वेश्चन ऑफ जो अटेम्प्ट होता है वो गलत भी होता है, नेगेटिव मार्किंग भी देता है, नंबर भी, अ, क्वेश्चन भी कम ही अटेम्प्ट कर पाते हैं। तो बच्चों एज सच तो इसका कोई सिंपल सोल्यूशन नहीं है, बट फिर भी मैं आपको एक सोल्यूशन निकाल कर देने की ज़रूर कोशिश कर रहा हूँ। जैसे आपने देखा होगा कि क्रिकेट में भी अगर कोई प्लेयर जाता है तो वो पिच पर आते ही हिटिंग चालू नहीं करता है, वो फाइव टू टेन बॉल्स अपने आप को जमने के लिए देता है, रिदम में आता है गेम की, और उसके बाद फिर वो एक लंबी पारी खेलता है। ऑन द सेम वे जब आप स्टार्टिंग के तीन घंटे के पेपर के जो पाँच से दस मिनट होते हैं उस समय अपने दिमाग को बहुत कूल रखें, इधर उधर के बारे में कुछ ना सोचें, बिल्कुल भी ना डरें, और जो पेपर है उसके सवाल को बहुत आराम से पढ़ें, धीरे-धीरे पढ़ें, इस प्रकार से पढ़ें कि उसका एक-एक शब्द आपके सामने इमेजिनेशंस में आ जाए, आपकी इमेजिनेशंस में आ जाए, इमेज बनकर आ जाए। जब आप इस प्रकार की हैबिट डालेंगे तो आप धीरे-धीरे within five to ten minutes paper के मोड में आ चुके होंगे, और जब आप पेपर के मोड में आ चुके होंगे तो जो आप सवाल पढ़ रहे हैं वो बहुत क्लियर पिक्चर के साथ आपके दिमाग में स्ट्राइक करेगा, और जब आपको उसकी इमेज दिखेगी तो ऑब्वियस सी बात है आपको उसकी अंडरस्टैंडिंग भी अच्छी होगी। अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी तो क्वाइट ऑब्वियस है कि आप उसका रिप्लाई भी फास्ट कर पाएंगे, अच्छी तरीके से कर पाएंगे, और धीरे-धीरे आप अपने आप देखते जाना आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी, इनफैक्ट आपकी एक्यूरेसी भी बढ़ेगी, क्योंकि स्पीड के साथ एक्यूरेसी भी मैटर करती है। तो बच्चों स्टार्टिंग के दस मिनट बिल्कुल मत घबराना, जो बच्चे वीक हैं उनके लिए मैं कहूँगा ये पंद्रह मिनट भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको पूरे तीन घंटे तक अच्छी बैटिंग करनी है।
लास्ट इसमें एक चीज़ मैं और ऐड करना चाहूँगा बच्चों, कैलकुलेशन की वजह से भी आपकी स्पीड डाउन होती है और कभी-कभी नेगेटिव मार्किंग में कन्वर्ट होती है। तो कैलकुलेशन करने का भी एक तरीका बताता हूँ। कभी भी रफ वर्क जो आपको रफ शीट में वर्क करते हैं उसको रैंडमली मत करो। क्वेश्चन नंबर एक यहाँ कर लिया, दो यहाँ कर लिया, चार यहाँ कर लिया, ऐसा नहीं करना है। शीट मिलती है, क्वेश्चन नंबर एक करना है, उसका एक प्रॉपर हॉरिजॉन्टल कॉलम बना लीजिए या वर्टिकल कॉलम बना लीजिए। क्वेश्चन नंबर एक किया, आंसर लिखा, सोल्यूशन किया। अगर मान लो वो पूरा नहीं भी हुआ तो इससे फ़ायदा होगा कि जब आप रिव्यू करेंगे तो तुरंत आपको पता लग जाएगा आपने कहाँ से उसको छोड़ा था और वहीं से आप उसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे, तो यहाँ पर आप समय बचा सकते हैं। सेकंड, जो कैलकुलेशंस होती है उसको इन बिटवीन ना करें, बीच में ना करें, कैलकुलेशन को लास्ट तक कैरी फॉरवर्ड करें। जैसे 200 डिवाइड बाय 19 इंटू 16, लेट्स ये कहीं कैलकुलेशन आ गई। अब ये कैलकुलेशन का जो रिजल्ट है वो इसी सवाल में आगे भी यूज़ होने वाला है। तो अगर आपने यहाँ कहीं ना कहीं गड़बड़ कर दी तो वो आपका आगे का भी आंसर गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए इस कैलकुलेशन को बिल्कुल लास्ट तक कैरी फॉरवर्ड करें और नीचे आकर अब आप फाइनल कैलकुलेशन करें। इसमें एरर होने के चांसेस बहुत कम है। अगर एरर होती भी है तो एक जगह होगी, आप वहाँ पे उसको क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं। तो ये जो सवाल थे ये तो थे एवरेज के या थोड़ा सा बिलो एवरेज के। अब टॉपर्स का भी एक सवाल होता है कि सर हम लगभग 100 मार्क्स में से 95 या 90 का तो अच्छा करके आते हैं, बट एक या दो सवाल हमसे गलत हो जाते हैं। इस कारण से कभी-कभी हम परफेक्ट 100 परसेंटाइल नहीं लेके आ पाते। तो बच्चों ये जनरली देखा गया है कि वो जो एक या दो सवाल आपका गलत हो रहा है वो थ्योरी बेसिस का होता है या मेमोरी बेसिस का होता है, रिजल्ट बेसिस का होता है, जिसको आपको रट के जाना होता है। अब हमें भी नहीं पता वो एक्चुअल सवाल कौन सा होगा, नोबडी कैन प्रिडिक्ट। बट यहाँ पर हमारी जो सबसे ज़्यादा हेल्प करेगी वो है हमारी एनसीईआरटी की बुक। मैं सभी बच्चों को बोलता हूँ एनसीईआरटी की बुक एक या दो बार ढंग से रीडिंग जरूर करके जाएं। स्पेशली उसके जो ब्लू लेटर्स लिखे होते हैं और जो उसकी वाइट स्ट्रिप के ऊपर नोट लिखा होता है उसको ज़रूर पढ़ के जाइए। ज़्यादातर सवाल ऐसे टफ सवाल जो मेमोरी बेसिस के होते हैं वो यहीं से फंसते हैं, तो ढंग से एनसीईआरटी की बुक पढ़ के जाइए। बाकी बेस्ट ऑफ लक, अच्छा करके आइएगा।